सो हेलो गाइस, आज हमारे पास में Oppo Reno 12 5G smartphone और इस वाले फ़ोन में ना काफ़ी कमाल के एआई वाले फीचर्स मिल जाते हैं। जैसे कि आपने पिक्चर क्लिक किया है और उसमें कोई सब्जेक्ट इरेज करना है तो वो भी कर पाएंगे। आप अपने फ़ोन को दूर से ही कंट्रोल कर सकते हैं, यूट्यूब वगैरह आप दूर से ही स्क्रॉल कर सकते हैं और आप अपने फ़ोन को ना कान के पास में लेके जाएंगे तो आप बिना टच करे ही अपने फ़ोन को पिकअप कर पाएंगे। एक टाइम में आप तीन तीन एप्लीकेशन चला सकते हैं इस वाले फ़ोन में। और जो आपको रिंग लाइट देखने को मिल रही है इसे भी आप लगा सकते हैं। आपका फ़ोन बंद रहेगा और आप ओ बनाएंगे तो आपका कैमरा चालू हो जाएगा, भी बनाते हैं तो आपकी जो फ्लैश लाइट है वो चालू हो जाती है। आपको मैं इस तरह के बहुत सारे फीचर्स इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। मेरा नाम एहसान है, आप देख रहे हैं tech to Ahsan channel. So guys, पहले फीचर्स की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद में यहाँ पर आपको वॉलपेपर एंड स्टाइल वाला ऑप्शन मिल जाता है। सबसे पहले ऑलवेज ऑन डिस्प्ले की बात कर लेते हैं। यहाँ पर ना आपको बहुत सारे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिलेंगे, बस यहाँ पर से आपको चालू कर लेना है। अब चालू करने के बाद में आप देखेंगे, आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको ये वाला ऑप्शन मिल जाता है जो कि मेरा पर्सनल फेवरेट है। और ये एनिमेशन के साथ में ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आपका काम करता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में ये इस तरह से देखने को मिलेगा। और हाँ, एक स्टेप बैक आते हैं आप तो यहाँ पर आपको और भी ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि इतने सारे आपको ऑप्शन मिलेंगे। बाकी मैं एक स्टेप बैक आऊँ तो यहाँ पर आपको कैनवास वगैरह मिल जाता है। आप अपने फोटो का अवतार बना सकते हैं, पिक्चर का अवतार बना सकते हैं, इस तरह का जो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है ना कैनवास, उस तरह का बना पाएंगे आप अपनी फोटो से। और यहाँ पर आपको कुछ और कस्टमाइजेशन वाले मिल जाता है। आप अपना नाम के साथ में पिक्चर वगैरह भी लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं। फिर इस तरह से आप अपना जो डिस्प्ले है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है, वो लगा सकते हैं। और साइड में एजेस वगैरह हैं जो कि मैं आगे आपको बताने वाला हूँ, और जो आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है लाइट वगैरह, वो भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। अब चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं अगले फीचर्स की। हम बैक आ जाते हैं और यहाँ पर आपको मिलते हैं वॉलपेपर। तो वॉलपेपर में बात करें, यहाँ पर आपको ब्लॉसम वाले वॉलपेपर मिल जाता है। यहाँ पर इस तरह से ये ग्लो करता है तो जो कि देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। आप इसे अप्लाई करना चाहते हैं तो ये भी अप्लाई हो जाएगा, या फिर आप एआई के एआई के थ्रू आप वॉलपेपर बनाना चाहते हैं तो वो भी बना सकते हैं। अब गाइस यहाँ से आप कोई भी पिक्चर को क्लिक मतलब कि सिलेक्ट कर लेना। सिलेक्ट करने के बाद में ये ऑटोमेटिकली आपको फोटो बना के दे देगा, वॉलपेपर क्रिएट करके दे देगा एआई की मदद से। ये देखो, इसने ऑटोमेटिकली कलर पिक कर लिया, उसी के हिसाब से यहाँ पर इतने सारे इसने वॉलपेपर बना के दे दिया है। आपको जो भी वॉलपेपर आप यहाँ से लगाना है वो फिर आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। और उसी के हिसाब से यहाँ पर आइकन वगैरह भी सेट हो जाते हैं, जो कि मैं आगे आपको बताने वाला हूँ कैसे करेंगे आप। अब हम एक स्टेप बैक आ जाते हैं। आपको यहाँ पर आइकन स्टाइल मिल जाते हैं। आइकन का स्टाइल आप यहाँ से चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप चेंज कर पाएंगे, या फिर आप अपना जो ऐप का नाम है स्नैपचैट, मैसेज, कैमरा वगैरह, उसे हाइड करना चाहते हैं तो यहाँ पर से ये देखेंगे ये हाइड हो जाता है। या फिर आप कस्टम करना चाहते हैं कोई आइकन वगैरह को तो वो कस्टम भी आप यहाँ पर कर पाएंगे। बाकी हम बैक आ जाते हैं यहाँ से और थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको कलर वाला ऑप्शन मिल जाता है। ऊपर साइड में जो आपको आइकन का कलर अभी ब्लू कलर देखने को मिल रहा है, इसे हम ग्रीन कर लेते हैं। अभी देखेंगे ये ग्रीन कलर हो जाएगा। इस तरह का जो ग्रीन कलर है वो हो चुका है। और स्टेटस बार के आगे बात करेंगे हम, इसमें क्या न्यू आपको देखने को मिलता है। एक स्टेप बैक आ जाते हैं। यहाँ पर आपको क्विक सेटिंग वाला ऑप्शन मिल जाता है, इसमें आइएगा। क्विक सेटिंग मतलब कि ऊपर साइड में भी जो आपको राउंड राउंड में गोल गोल देखने को मिल रहे हैं टोंगल आइकन वगैरह, तो इन्हें ना आप स्क्वायर में करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो इसे करने के लिए यहाँ पर देखें मैं ये स्क्वायर कर लेता हूँ, यहाँ पर स्क्वायर सेट कर लिया। अब आप देखेंगे ऊपर साइड में जो आइकन हमारे स्क्वायर में आ चुके हैं। तो गाइस इस तरह से आप ना जो आइकन वगैरह है उनका साइज यहाँ से चेंज कर सकते हैं। और इसी तरह आपको यहाँ पर फिंगरप्रिंट भी मिल जाते हैं, इतने सारे आपको फिंगरप्रिंट मिल जाएंगे। इनमें से आपको और भी चाहिए तो यहाँ पर मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, आप कमेंट करके मुझे बता देना फिंगरप्रिंट चाहिए तो। और हाँ, यहाँ पर एज लाइटिंग भी मिल जाता है गाइस, जैसे कि आपका फोन यहाँ पर रखा हुआ है और रखे रहने के साथ में ये जो लाइट आपकी जल रही है रेड कलर या फिर येलो कलर, आपका कोई नोटिफिकेशन आता है ना तो यहाँ पर आपको ये जो लाइट देखने को मिलती है, ब्लू कलर की लाइट आएगी, कोई नोटिफिकेशन आई तो इनकमिंग कॉल आई तो यहाँ पर ये साइड में जो कर्व है ना, कर्व डिस्प्ले यहाँ पर साइड में देखने को मिलता है। नेक्स्ट अब गाइस अगले फीचर्स की बात कर लेते हैं। तो आपको एक एप्लीकेशन ओपन कर लेना है और ये थ्री फिंगर से इस तरह से ऐसा करेंगे तो स्प्लिट स्क्रीन आ जाती है। फिर आप दो एप्लीकेशन एक साथ में ही चला सकते हैं। देखो जो हमारा डायलर है वो यहाँ से चालू हो चुका है और यहाँ पर हमारा जो मैसेंजर है मैसेंजर भी चल रहा है। इसी के साथ में आप तीसरा एप्लीकेशन भी ओपन करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, इस तरह से ऐसा करना और यहाँ से हम फाइल मैनेजर ओपन कर लेते हैं। अब आप देखेंगे तीन तीन एप्लीकेशन हमारे ओपन हो चुके हैं। यहाँ से हमारी फाइल मैनेजर चल रही है, यहाँ पर हमारा जो मैसेज है वो चल रहा है और यहाँ पर हमारा डायलर वगैरह चल रहा है। तो इस तरह से आप इसे हाइड भी कर सकते हैं, ये हमारा साइड में हाइड भी हो जाता है, ये हमने हाइड करके रख लिया। अब बात कर लेते हैं अगले फीचर्स की। आपको यहाँ पर ये फोटो ओपन करना है। फोटो ओपन करने के बाद मैं आपको मैं एआई वाला फीचर्स बता रहा हूँ। यहाँ पर ऑल फोटो में आना, कोई फोटो आप यहाँ से ले सकते हैं। इसमें आप देख सकते हैं ये बंदा है हमारा, ये वाला बंदा हमें नहीं चाहिए, इसे इरेज करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। एडिट पर क्लिक करिएगा, यहाँ पर एआई इरेजर वाला आपको नया ऑप्शन मिल जाता है, इसमें क्लिक करना। यहाँ से आप इसमें इस तरह से ऐसा करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली इरेज कर देगा। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, ये देखो ये वाली जो फोटो है हमने गोला लगाया और इस तरह से ये ऑटोमेटिकली हटा देगा। और यहाँ पर आप जितना पेंट कर देंगे ना तो उतना ही ज़्यादा ये मतलब जो भी आपका सब्जेक्ट है वो जो नहीं चाहिए आपको उसे आप आसानी से हटा सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख लेना, ये काफ़ी कमाल के फीचर्स हैं एआई इरेजर वाला। यदि आपकी कोई प्राइवेट फोटो उसे आप हाइड करना चाहते हैं तो वो भी हाइड कर सकते हैं। जैसे कि ये वाली फोटो है हमारी, इसे हाइड करना है, इसमें आप क्लिक करिएगा, यहाँ पर सेट एज प्राइवेट कर लेना, ये मैंने प्राइवेट कर लिया। अब यहाँ पर वो वाली जो फोटो है वो देखने को नहीं मिलेगी। अब आपको हाइड वाली फोटो देखना है तो आप कैसे देखेंगे, आप बैक आना, यहाँ पर एल्बम पे, एल्बम पे आपको ना ये जो प्राइवेट वाला ऑप्शन है मिल जाएगा, इसमें फिंगरप्रिंट लगा लेना अपना। और इसके बाद में आपने जो भी हाइड करके रखा है फोटो वगैरह, फिर वो सारी की सारी जो फोटो है ना यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी प्राइवेट सेफ में। अभी हम एक स्टेप बैक आ जाते हैं अगले फीचर्स के लिए। यहाँ पर सेटिंग में क्लिक करिएगा, आपको यहाँ पर कुछ Special Features मिल जाते हैं, इसमें आना और Special Features में आपको यहाँ पर ये क्विक लॉन्च वाला ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर जैसे कि मैंने कुछ एप्लीकेशन सेट करके रखा है और आप इसे चालू कर लेना। अब आपका फ़ोन बंद है और आप यहाँ पर फिंगरप्रिंट लगाएंगे इस तरह से, और आपको अपना फिंगरप्रिंट को हटाना नहीं है, आप कोई भी एप्लीकेशन यहाँ से फिर ओपन कर सकते हैं। जैसे कि हम कैलकुलेटर ओपन करना चाहते हैं डायरेक्ट, तो ये जो हमारा कैलकुलेटर है वो ओपन हो चुका है। आपको जल्दी से कोई एप्लीकेशन ओपन करना है तो आप ये फिंगरप्रिंट यहाँ पर लगाओ और फिर कोई भी एप्लीकेशन यहाँ पर से आप ओपन कर सकते हैं। इतने ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप सेटिंग में जाना, Special Features में जाना और ये जो हमारा क्विक लॉन्च वाला ऑप्शन है यहाँ पर एडिट पर क्लिक करना। तो फिर आप फ़ोन पे करना चाहते हैं डायरेक्टली या फिर आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, आप एक एक करके यहाँ पर से देख लीजिएगा। नेक्स्ट, अब गाइस यहाँ पर ऐसा प्रेस करके रखिएगा अगले फीचर्स के लिए। यहाँ पर आप आइएगा मोर सेटिंग में। मोर सेटिंग में आने के बाद मैं आपको कुछ ऑप्शन बता देता हूँ, जैसे कि आइकन पुल डाउन जेस्चर, ये वाले में आपके में बंद रहेगा तो चालू कर लेना। अब चालू करने के बाद में देखो आप अपने फ़ोन को एक हाथ से यूज कर रहे हैं, इस तरह से आप करिएगा और सारे के सारे एप्लीकेशन आपके हाथ में आ जाएंगे और आप इनको ओपन कर सकते हैं। अब आप एक हाथ से इस तरह से ऊपर तो टच नहीं कर पाएंगे, इसलिए आप ऐसा करना और ये आप फिर इस तरह से ओपन कर सकते हैं। नेक्स्ट, अब अगले फीचर्स की ही बात करें तो यहाँ पर आपको और भी ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि ये वाला फीचर्स और ये ये वाला फीचर्स, ये दोनों आपके बंद रहेंगे, डुअल टैप टू लॉक और डुअल टैप टू बैक, ये दोनों को चालू कर लेना, ये दोनों को चालू कर लेना। और चालू करने के बाद में आप देखो आप अपने फ़ोन में इस तरह से डबल टैप करेंगे तो आपका फ़ोन बंद हो जाएगा, आप फिर से डबल टैप करेंगे तो आपका फ़ोन चालू हो जाएगा। चालू बंद चालू बंद आप इस तरह से डबल टैप करने से ही कर सकते हैं। आपको ये जो पावर बटन प्रेस करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ने वाली है। अभी आपको यहाँ पर जो कैमरे में रिंग लाइट देखने को मिल रही है, इसे मैंने कैसे लगाया है आगे मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। अगले फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर सेटिंग में जाना है और यहाँ पर एडिशनल सेटिंग मिल जाती है। एडिशनल सेटिंग में आना, यहाँ पर आपको जेस्चर मिल जाते हैं बहुत सारे, यहाँ पर जेस्चर पर क्लिक करना और ईयर जेस्चर भी आपको मिलेंगे। यहाँ से देखो इतने सारे आपको ईयर जेस्चर मिल जाते हैं। ये कॉल पिकअप वाले मिल जाएंगे, यहाँ पर से आप यहाँ सीख सकते हैं, आपका फ़ोन यहाँ दूर रहेगा और आप इस तरह से ऐसा करेंगे, इस तरह से मैं आपको दिखा देता हूँ ऐसा आ, अपने फ़ोन को इस तरह से रखो और ऐसा करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली आपका फ़ोन पिकअप हो जाता है। ये देखो एक बार आप ट्राई कर लेंगे ना तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली ये सीख जाएगा। फिर आप पिकअप कर सकते हैं, म्यूट कर सकते हैं अपनी आ, मतलब दूर रखा रहेगा फ़ोन आपका फिर भी ये काम करने वाला है। इसी तरह आप स्क्रॉलिंग कर सकते हैं यूट्यूब में या फिर इंस्टाग्राम वगैरह में, आ, आप दूर रख दो अपने फ़ोन को और यहाँ से इस तरह से देखो आपके फ़ोन को इस तरह ऐसा करना है और फिर इस तरह ऐसा नीचे ऊपर नीचे ऊपर दूर से ही कर सकते हैं मतलब। तो ये सारे फीचर्स आपको ईयर जेस्चर में मिल जाते हैं। ईयर जेस्चर में आके आप देख लेना। यहाँ पर जेस्चर एंड मोशन में आपको और भी फीचर्स मिल जाते हैं। स्क्रीन ऑफ जेस्चर, इसमें क्लिक करिएगा, ये आपके में बंद रहेगा तो चालू कर लेना। अब चालू करने के बाद में ये तो सारे बंद रहते हैं, एक एक करके चालू करना, जैसे कि ये ओ ड्रावर वाला और इसे भी चालू कर लेना। ये दोनों हमने चालू कर लिया, ड्रॉ ओ और वी वाला। अब जैसे कि आपका फ़ोन बंद है और आप ओ बनाएंगे तो आपका जो कैमरा है ना वो चालू हो जाएगा। देखो कैमरा चालू हो गया। इसी तरह आप ऐसा भी बनाते हैं तो आपकी जो फ्लैश लाइट है वो चालू हो जाती है। और अगले फीचर्स की बात करें यहाँ से तो आप म्यूज़िक वगैरह कंट्रोल करना चाहते हैं तो म्यूज़िक भी कंट्रोल कर सकते हैं, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। या फिर आप व्हाट्सअप ओपन करना चाहते हैं, बंद स्क्रीन में ऐसा डब्लू बनाएंगे तो व्हाट्सअप ओपन हो जाए, तो यहाँ पर आप वो सब सेटिंग कर सकते हैं। इसमें आइएगा और कोई भी एप्लीकेशन यहाँ से आप चूज कर सकते हैं। अब अगले फीचर्स की बात कर लेते हैं जेस्चर एंड मोशन में ही। तो यहाँ पर जो कुछ ऑप्शन है ये आपके में बंद रहते हैं, मैं आपको इनको एक्सप्लेन कर देता हूँ क्या काम के हैं। जैसे कि राइज टू बैक वाला ऑप्शन है, ये वाला ऑप्शन चालू रहेगा, आपका स्टूल में रखा है आपका फोन और आपने इस तरह से उठाया तो आपका फोन ऑटोमेटिकली चालू हो जाता है। आपको ये जो पावर बटन प्रेस करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। इसी तरह आपको यहाँ पर ये लिप टू ईयर वाला ऑप्शन मिल जाता है, इसे भी चालू कर लेना। जैसे कि आपका फ़ोन यहाँ पर रखा हुआ है और कोई इनकमिंग कॉल आती है, बस आपको ऐसा उठाना है और कान के पास में लेके चले जाना है, तो आपका जो फ़ोन है ना ऑटोमेटिकली पिकअप हो जाएगा। Lift to ear to answer call, आपकी जो कॉलिंग है आंसर हो जाएगा। आप अपने फ़ोन को कान के पास में लेके जाते हैं तो आपको ऐसा पिकअप करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी के नीचे आपको flip to mute incoming call वाला ऑप्शन मिल जाता है, इसे भी चालू कर लेना। अब जैसे कोई इनकमिंग कॉल आ रही है आपकी और आपने देख लिया नंबर वगैरह और आपको पिकअप नहीं करना है तो आपके फ़ोन को उठाना है और ऐसा पलट देना है। पलटने के बाद में आपका जो फ़ोन है ना वो साइलेंट मोड में चला जाएगा, मतलब म्यूट हो जाएगा। तो यहाँ पर कुछ इतने ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। और ये जो टर्न ऑन ऑफ वाला फ्लैश लाइट वाला ऑप्शन है, इसे आप चालू कर लेना। एक बार चालू करने के बाद में क्या होगा, आपका फ़ोन बंद है और जो हमारी वॉल्यूम डाउन बटन है ना, आप ऐसे प्रेस करके एक सेकंड के लिए छोड़ देना, फिर इससे आपकी जो फ्लैश लाइट है वो चालू हो जाएगी। अभी देखो हम जो फ्लैश लाइट है बंद कर लेते हैं। नेक्स्ट गाइस फिर से फ़ोन की सेटिंग में जाना है और यहाँ पर एडिशनल सेटिंग में जाना है। यहाँ पर आपको वन हैंड वाला भी ऑप्शन मिल जाता है। जैसे कि वन हैंड में क्या काम करेगा ये, ये देखो हम एक हाथ से अपने फ़ोन को चला रहे हैं, ऊपर साइड यहाँ पर टच नहीं हो रहा है हमसे, तो हम इस आराम से ऐसा करेंगे, फिर आप आसानी से इस तरह से टच कर सकते हैं। आप सेटिंग में आइएगा और ये वन हैंड वाले ऑप्शन को चालू कर लेना। एडिशनल सेटिंग में आपको यहाँ पर ये मिल जाता है। अभी हम अगले फीचर्स की बात कर लेते हैं। तो फिर से फ़ोन की सेटिंग में जाना है, यहाँ पर एडिशनल सेटिंग में जाना है और यहाँ पर आपको वीडियो कॉलिंग में फे, फेस ब्यूटी वाला ही ऑप्शन मिल जाता है। यदि आप व्हाट्सएप में वीडियो कॉल कर रहे हैं या फिर आप इंस्टाग्राम में वीडियो कॉल कर रहे हैं तो फेस ब्यूटी चालू कर सकते हैं। मुझे बहुत सारे कमेंट आते हैं कि हम ब्यूटी मतलब ब्यूटी मोड लगा सकते हैं कि नहीं वीडियो कॉल के अंदर में, तो जी हाँ, आप यहाँ पर से इसे चालू कर लेना, मगर आप इंस्टाग्राम या व्हाट्सएप इसे इंस्टॉल कर लेना तो ये सपोर्ट करने लगेगा, चालू हो जाएगा। अभी हम एक स्टेप बैक आ जाते हैं एडिशनल सेटिंग में ही और यहाँ पर आपको और कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि ये सिस्टम नेविगेशन, यहाँ से जो बटन होती है ना, ये वाली बटन आप हाइड करना चाहते हैं तो वो वाली बटन यहाँ से आप हाइड कर सकते हैं जेस्चर में लगा के, फिर आप साइड से इस तरह से बैक कर पाएंगे। हम एक स्टेप बैक आ जाते हैं सेटिंग के अंदर में और यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार। यहाँ पर आइएगा और ऊपर साइड में आपको स्टेटस बार वाला ऑप्शन मिलेगा। अब यहाँ पर देखो रियल टाइम नेटवर्क वाला ऑप्शन मिल जाता है गाइस, इसे चालू कर लेना, जिससे कि आपकी जो एमबीपीएस वाली स्पीड है ना ऊपर साइड में शो करेगी, एमबीपीएस में कितना इंटरनेट स्पीड चल रहा है ऊपर साइड में यहाँ पर बताने वाला है इससे। और आपकी जो बैटरी परसेंटेज है यहाँ से दिखाना है या नहीं दिखाना है वो सारा कुछ आप सेट कर सकते हैं। बैटरी का स्टाइल यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अब हम एक स्टेप बैक आ जाते हैं अगले फीचर्स के लिए। यहाँ पर नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार में मोर सेटिंग में आना और यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन हिस्ट्री मिल जाती है। नोटिफिकेशन हिस्ट्री मतलब कि गाइस देखो कोई भी नोटिफिकेशन आई और आपने इस तरह से इस तरह हटा दिया और आपको फिर से देखना है वही वाली नोटिफिकेशन, तो आप नोटिफिकेशन हिस्ट्री में आना और वही नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर 24 घंटे तक यहाँ पर मिल जाएगी। जैसे कि कोई आपके दोस्त ने व्हाट्सएप में मैसेज किया और फिर डिलीट एवरीवन कर दिया और आपने नहीं देख पाया, तो वो वाली नोटिफिकेशन भी आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन हिस्ट्री में मिल जाती है।
Next notification and status bar में मोर सेटिंग में आइएगा। यहाँ पर आपको एक अच्छा फीचर्स मैं बताने वाला हूँ, जैसे कि swipe down on lock screen to view notification drawer. जैसे कि ये चालू रहता है आपके पहले से और आपका फोन लॉक है, और लॉक रहने के बाद में भी ये जो हमारा कंट्रोल पैनल है निकल के आ जाता है। जैसे कि आपका फोन चोरी हो गया तो जो चोरी जो जिसने चोरी किया है वो आपके फोन को एरोप्लेन मोड में डाल सकता है या फिर कोई हॉटस्पॉट वगैरह ले सकता है आपके फोन से। तो आप इसे ना बंद करके ही रखिएगा। जैसे कि इसे बंद कर लेंगे आप तो आपका फ़ोन लॉक स्क्रीन में रहेगा, तो फिर यहाँ से ये स्टेटस बार नहीं निकलेगा। तो ये काफ़ी कमाल का फीचर्स है गाइस। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर आपको और भी ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि ये डिस्प्ले वाला ऑप्शन है, डिस्प्ले में आइएगा। यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि हाई रिफ्रेश रेट वाला मिलेगा ऑप्शन आपको, स्क्रीन रिफ्रेश रेट आप यहाँ पर हाई में सेट कर लेना, ये पहले से स्टैंडर्ड में या ऑटो में रहेगा तो आपको हाई में सेट कर लेना है वन ट्वेंटी हर्ट्स में। अब वन ट्वेंटी हर्ट्स में जैसे आप कर लेते हैं तो आपका फ़ोन बिल्कुल ऐसे स्मूथ हो जाएगा, आप कहीं पर भी चलाएंगे तो आपको स्मूथनेस फील होने वाली है। अब अगले फीचर्स की बात कर लेते हैं गाइस। ये जो आपको आइकन देखने को मिल रहा है, ऊपर साइड में रिंग लाइट देखने को मिल रही है कैमरे के अंदर में ये वाली, आप इसे कैसे लगाएंगे? तो इसे लगाने के लिए देखो अभी तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो अभी तक आपने नहीं किया है तो, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना। अब मैं आपको बता देता हूँ कि आप इसे कैसे अप्लाई करेंगे। तो इसे अप्लाई करने के लिए रिंग लिंग करके एक एप्लीकेशन मिल जाता है, रिंग रिंग एप्लीकेशन इसका नाम है। ये क्रोम ब्राउजर में मिल जाएगा, डाउनलोड कर लेना, या फिर आपको इस एप्लीकेशन की लिंक मिल जाएगी, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। एक बार आप सेट कर लेना, इसका कलर वगैरह चेंज कर लेना, चेंज करना है तो, या फिर आपको नहीं करना है तो नहीं करना। बाकी फिर आप सेट करने के बाद में इसे ऑन कर लेना, और सारा कुछ करने के बाद में आप फिर कहीं पर भी जाके देखेंगे तो आपको ये जो कैमरे में रिंग लाइट है वो देखने को मिल जाएगी। और कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं जैसे कि सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में आना, यहाँ से आप कोई भी एप्लीकेशन को हाइड करना चाहते हैं तो हाइड कर सकते हैं, लॉक करना चाहते हैं तो लॉक कर सकते हैं। किसी एप्लीकेशन को लॉक कर लेंगे तो फिर फिंगरप्रिंट डलेगा आपका, तब जाके फिर एप्लीकेशन ओपन होने वाला है। और अब हाइड कर लेंगे तो हाइड करने के बाद में फिर आप यहाँ पर डायलर पे आएंगे और यहाँ पर आप जो भी पासकोड सेट करेंगे वो डालना पड़ेगा। फिर हाइड वाले एप्लीकेशन यहाँ पर आ जाते हैं जो भी आप हाइड करके रखेंगे। हाइड करने के लिए सेटिंग में जाना, यहाँ पर सिक्योरिटी प्राइवेसी में आना और यहाँ पर से आपको ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से आप हाइड कर सकते हैं। और हाँ गाइस, कैमरे के अंदर में भी बहुत सारे आपको फीचर्स मिल जाते हैं, उसके लिए हम डेडिकेट वीडियो बना के लेके आएंगे यदि आप कमेंट करेंगे तो, या फिर आपको यहाँ पर एंड स्क्रीन में भी वीडियो मिल जाएंगी। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। आप इसका नेक्स्ट पार्ट चाहते हैं तो वो भी कॉमेंट कर देना। अब मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye. Thanks for watching this video.